हेलो जी, बेलकम बेक नोर्ष च्थे विल्लोग में सबी का सर्वाक बच्छा करती हूं, सब ठीक होंगे, और ठीक ही रहें और यहां पर सुबह मॉलिंग में नास्तिक के तैयारी कर रही हूं, मैं सैंडवीच बना रहे हूं बच्चो के लिए तो यहां पर आज और टमाटर लगा रही हूं, ब्रेड को सेख के, उपर बटर लगा के और अब इस पर क्हीरे काट के रख दूगी तो यहां पर खीरे भी कट कर दूँगी और यहां पर खीरे लगा दूगी अब उपर से डाल दूँगी में नमस और इसमें काली मिर्च खाफ अच्छी लगती है और यह जो रेड मसाला यह पीजा मसाला है तो पीजा सोस लगा के और फिर मैं रेडी तरियो इसको और यहां पे पत्ता गोबी की पत्ते भी लगाई हूं में कच्छे थे तो पीजा सोस की बज़े से बहुत आच्छा रखता है बडशे और यहां पी मैं तेल को छानके रख़ देती हूं तो यह जो भी इसमें कच्रा होता यहां पर मैं आज दाल पालक बनाओंगी तो पालक लेकर दालक बनाओंगी निखुकरा हुँ और देङ आ तरीकह साफ साफ करने का इस तरीके से एक आख ढंटल निकालने की जरुत नहीं होती है मैं इस तरीके से निकाल लेती हूं तो यहां पिल इसे साफ करलूँगी सुलभ और उसके बाद और और छाल पल 시 निकाल सफो भी आप देखियोंगे भी मैं किस तरीके से निकाल दी तो यह आराम से निकल जाते हैं लेकिन जो खराब गले हुए कच्छा रता है पत्ते रते गले हुए उनको निकाल गी और यहां पर अच्छे से कट कर लूँगी तो यहां पर मैं पालक को कट कर देंगे अच्छे से कट कर देखियों पर अच्छे से कट कर देखियों और यहां पर पालक उबालने के लिए रद्दी में और इधर दाल है इनको मैं वास कर लूँगे सबजियों को दोके रख दूँगी और दाल को सब को एक तरफ कर दूँगी दोके और फिर दूँगे अच्छे से कर दूँगे कर दो कर दो तो है कि यह पिदेखिए में प्याज और हरी मिर्च टामाटर कट कर लूगी ताल पिलटो कुछ होगने के लिए और प्लीज आप इतनी तेज चाकुन नहीं चला हमद चलाना क्योंकि मैं फास्ट बसन लगे मालूदि दाल दूंगी तेल पकने के बाद उसमें जीरः डाल दूंगी और यहां पे तेज पता डाल दूंगी दो लॉंग डाल दूंगी तो लॉग का वीकाती अच्छा फ्लेवर आता है अजिस भालग में, तो दाल में तो वह टेस्ट आता ही है, यहां पर डाल दूंगी साफ़ धनिया, और यहां पर डाल दूंगी में प्याज, डस्टन और टमाटर, और इसको पकने दूंगी में तेल में, कि अफ्टी का अफ़ावध हृ लाल मेस ऐ डाल ढाल दूंगी है कि और कषिए में इंयर कि थौड़ा से में पाने डाले थाकि मश्रान नी जले कि ए और इसको अच्छे से पका lot प्रश्चे से पकने के बार्द में उबला हुआ पालक को अच्छे से काटके और पीस के फिर डाली हूँ क्योंकि जो रेसे से आते हैं मां फिर वो मुँमें अच्छे नहीं लगते तो मैं अच्छे से इसको बारीक बारीक चोप करी हूँ यह पीस भी सकते हैं पीसने से ज़्यादा बारीक हो जाता है तो मैं वैसे चाफु से चोप करी हूँ और उठको अच्छे से कट करके फिर यहां डाल दूँगे में डाल और फिर पानी डाल रही हूँ तो पानी मनलब अच्छे से डालने होता है क्योंकि डाल भी इसमें उगलेगी तो इसलिए वैसे डाल को उबाल के फिर बनाते हैं चोप के और इस तरीके से भी बन जाता है तो इस तरीके से बनाते हैं जब मसाले सारे अच्छे से मिक पलक में तो अलग से तलका लगाऊंगी मैं अभी घी में और यहां पर कट कर रही हूं धनिया तो बारीक-बारीक में कट कर लूँगी और इसको एक से दो सीटी आने तक पकने दूँगी मैं क्योंकि मैं दाल को थोड़ा लेट भी होई थी इसलिए में दो सीटी लगानी पड़ी और यह अच्छे से पक गई है ताल और यहां पर बहुत ही बढ़िया तरीके से मसाल एक्जोब कर लेती है सबजी तो देगी पानी बिल्कुल परफेक्ट था ना कम ना ज्यादा बिल्कुल मीडियम पानी डाली थी इसमें में और अंदर जैसे डाली थी में कोई मेजरमेंट करके नहीं डाली अब मैं लगाँगी घी का तड़का तो यहां पर मैं गहीं डाल दी और गर्मी में गिपल पिखला हुअ ही रहता है अभी और यहां पर डाल दूगी लसन और जो देसी की होता हम वे Dieser होता है और जो वैसा होता है न तो फिर भी नहीं पिख लेह होता है और कहां हैं और यहां पर सामच्प लाल मिघ्डाल में आंकि मिघ्डा डाल देती हूं है उससे ज्याहर दाल देती उ इस पर जिसलिए सब्राख से यहां तो यहां पर दाल पालक की सब्जी बन के तयार है और इस प्राइड, तैस्ट पराटे देटी अग्ता स्वाग से अब बनार्यों मैं आप ही बोकष टो होगे कर दो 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 और यहां पर देखें में रोटी यहां बना ली खाना काएंगे और अधि कि इस तरीके से जो दाल पालक बनती है वह बहुत अच्छी लगती है और सब्ते में एक बार तो पालक खाना ही चाहिए और यहां पर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब करना है जय माता दी दो बाएक सब्सक्राइब करना है जय दो दोट। वर सब्सक्राइब करने में कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो करना चार भाल झाल झाल